नमस्कार, आज हम कक्षा ग्यार्वी के पुस्तक राजनितिक सध्धान के अध्याये दो सवतंतरता के भाग दो पर बादचीत करने जा रहे हैं इस पार को दो भागों में बाटा गया है इस पीटियों में हम जिन बिंदूओं पर चर्चा करने जा रहे हैं वे हैं उदारवादी बनाम माक्सवादी धार्ना सवतंतरता संबंधी जे एस मिल के विचार हानी का सिध्धान्थ अभी व्यक्ति की सवतंतरता सबक तर्क सवतंतरता की रक्षा के उपाए और सवतंतरता बनाम सवतंतरता अथार्थ लिबर्टी बनाम प्रिडम पहले बिंदू पर बात करते हैं उदारवादी पनाम माक्सवादी धारना एत्यासिक रूप से उदारवाद ने मुक्त बाजार और राज्य की नियुनतम हस्तक शेप का पक्ष लिया है हाला कि अब ये कल्यानकरी राज्य की भूमिका को भी सविकार करते हैं और मानते हैं कि सामाजिक और आर्थिक आसमानताओं को कम करने वाले उपायों की जरूरत है सकारात्मक उदारवादी, हाप्स, लौक तथा लास की समर्थन करते हैं कि कानून व्यक्तियों की सर्वतंतरता की रक्षा करता है, सार्वजनिक हित में व्यक्तियों को सर्वत्तम विकास के अवसर उपलब्ध कराने के लिए उचित प्रतिबदों का समर्थन भी करते हैं। उदारवादी व्यक्तिवागत सर्वतंतरता को समानता जैसे मुल्यों से आधिक वरियता देते हैं। वे आम तोर पर राजनितिक सत्ता को भी संधे की नजर से देखते हैं। माक्सवादी समाजिक जीवन के धाचे से उपलब्ध आर्थिक सवतंतरता को महत्व देते हैं। सवतंतरता की माक्सवादी धारना सबी लोगों के लिए उनके समान हितों की कामना करती है। वर्गों के भोज से दबे बुजूरा समाज में उसके निहित तार्थ भिन वर्गों के लिए भिन होते हैं। इसलिए जब तक पूंजीवादी विवस्ता के स्तान पर समाजवादी विवस्ता नहीं आ जाती तब तक वास्तविक सवतंतरता संभव नहीं है। दूसरा बिंदू है सवतंतरता संबंदी JS MIL के विचार JS MIL ने सवतंतरता संबंदी व्यक्ति के कारियों को दो भागों में बाटा है परसबंद कारिय या स्वसबंद कारिय स्वांसबंद कारियों में वे कारिये हैं जिनके परभाव केवल इन कारियों को करने वाले व्यक्ति पर पड़ते हैं इन कारियों वा निर्णियों के मामले में राज्य या किसी बहारी सत्ता को कोई हस्तक्षिप करने की जरूरत नहीं है परसबंद कारियों में वे कारिये जिनका परभाव करता के अलावा लोगों पर भी पड़ता है और ऐसे कारिये जो दूसरे को नुकसान पहुँचा सकते हैं, उन पर राज्ये पहरी प्रतिबंद लगा सकते हैं परसबंद कारियों से किसी दूसरे को हानी हो सकती है, इस कारण से उस पर उचित्य पूर्ण प्रतिबंद लगाया जा सकता है राज्य का किसी व्यक्ति के कारियों वा इच्छा के खिलाफ प्रतिबंद लगाने का उदेशे किसी अन्ने को हानी से बचाना होता है, इसे ही हानी का सिधान कहते हैं. चोधा बिंदु है अभी व्यक्ति की सवतंतरता अभी व्यक्ति की सवतंतरता का मुद्दा आहस्तक शेप के लगुतम शेत्र से जुड़ा है जान स्टुवर्ट मिल की द्वारा अपनी पुस्तक आन लिबर्टी में सबल तर्क रखते हुए कहा गया कि अभी व्यक्ति की सवतंतरता उन्हें भी होनी चाहिए जिनके विचार आज की स्थितियों में गलत और भ्रामक लग रहे हुँ कोई भी विचार पूरी तरह से गलत नहीं होता उसमें सच्चाई का कुछ अंश जरूर होता है सत्य स्वय से उत्पन नहीं होता बलिक विरोधी विचारों के टक्राव से पैदा होता है जब किसी विचार के समक्ष एक विरोधी विचार आता है तभी उस विचार की विश्वशनियता सिद्ध होती है जो सत्य है वे हमेशा सत्य नहीं रह सकता कई बार जो विचार आज सभी कारिय नहीं है वे आने वाले समय के लिए मुल्लयवान भी हो सकते हैं अभिव्यक्ति की सवतंतरता पर प्रतिबंद अल्पकालिन रूप से समस्य का समधान बन जाते हैं तथा तत्कालिन मांग को पूरा कर देते हैं. चाटा बिंदू है सवतंतरता की रक्षा के उपायों में कुछ बिंदों पर ध्यान के इंदरित किया जा सकता है, जैसे लोक्तांत्रिक शाशन व्यवस्ता का होना मौलिक अधिकारों का प्रावधान न्याय पालिका की सवतंतत्ता शक्तियों का पीकेंद्री करण शक्तिशाली विरोधी दल आर्थिक समान्ता विशेशा अधिकार का ना होना जागरुक जन्मत का होना आदि सात्मा बिंदु है सवतंतता लिबर्टी बनाम सवतंतता फ्रिडम हम प्राए सवतंतता संकल्पना को फ्रिडम तथा लिबर्टी के समाना थक शब्दों के रूप में परियोग होते हुए देखते हैं प्रन्तु इन दोनों संकनलपनाओं के मद्धे कुछ मूल भूत अंतर भी हैं जिने समझना आवशक है Liberty Latin शब्द, Liberatum से आया है जिसका अर्थ है मुक्त व्यक्तिक स्थिति जबकि सवतंतरता Freedom अंग्रेजी शब्द Freedom से बना है जिसका अर्थ है मुक्त राज्य Liberty व्यक्तिकी स्वय की इच्छा के अनुसार कारिय करने तथा स्वयम को अभी व्यक्त करने की शक्ति है जबकि Freedom किसी के कारिय को निश्चित करने की शक्ति होती है Freedom Liberty से अधिक ठोस संकल्पना है Freedom व्यक्ति के राज्य के साथ अन्य व्यक्तियों के साथ एवं परिस्थितियों के साथ संबंध की संकल्पना है राज्य लिबर्टी के माध्यम से अपने नाग्रिकों को Freedom की गारंटी परदान करता है सवतंतिता Freedom के रूप में एक मुक्त व्यक्ति की स्थिति है यह कारिय करने की शक्ति है इसके अनुसार व्यक्ति कुछ करने के लिए सवतंत्र होता है सवतंतिता Liberty के रूप में हम जान सकते हैं कि यह सवतंत्र इच्छा की आवस्तित यह निर्ने लेने की शक्ति देती है किसी से सवतंत्र होने की आवस्ता भी होती है इन दोनों संकल्पनाओं के मद्धे एक समान्य विशेष्टा यह है कि यह दोनों असबंदित हैं अथार्थ एक दूसरे की प्राप्ती में बाधा मुप्त हैं इसके अतिरिक दोनों अपने बोध के संधर्व में नैतिक अनुरूपता का पालन करते हैं अंत में आज के चर्चर के अंत में हम पाठ के जिन बिंदों के बारे में जानकारी प्राप्त कर पाए वे हैं उदारवादी बना माक्सवादी धार्णा सब्तंतरता संबंदी जेएस मिल के विचार हानी का सिध्धान्त अभी व्यक्ति की सब्तंतरता सबक तर्क, सवतंतर्ता की रक्षा के उपाय और सवतंतर्ता लिबर्टी बनाम सवतंतर्ता फ्रीडम I hope you enjoyed the lesson अगली वीडियो में अगले पाट की चर्चा करेंगे Thank you for your kind attention